हलो दोस्तों स्वागत है आपका बीके इंडेस्टीज में आज हम सोया मिल्क का डेमो करेंगे सोया मिल्कन टोफू का यह हैं दोस्तों यह हमारा ग्राइंडर यह आटमेटिक प्लांट है यह ग्राइंडर है इसमें हम सोया बीन और पानी डालेंगे एक साथ और इसके बाद इ उसके बाद इसका जो उकारा निकलता है इस उकारे को भी हम इसमें थोड़ा सा पानी मिला के इसको डालेंगे दुबारा जो भी थोड़ा बहुत बचा होगा इसके अंदर वो भी इसमें बनके रेडी हो जाएगा ये देखिए अच्छे से मिल गया है भी अब दुबारा इसको ग्रैंडर में डालेंगे जी यहां दोस्तो ये देखिए हमने इसमें डाल दिया है दुबारा और मिल्क बनके निकलके रेडी हो जाएगा हमारा मिल्क आ जाएगा बैलेंश टेंक में उसके बाद ये Milk बनाके हमारे Balance Tank में आए गया उसके बाद हम करेंगे जी हाँ दोस्तों, milk बन के ready हो रहा है, यह जो plant है हमारा 100 liter पारा capacity का है, automatic plant है, यह milk बन के ready हो गया, अभी हमारा milk आ गया balance neck में, अभी सारा हम auto transfer करेंगे, नीचे pump लगा हुआ है, इससे सारा हम auto transfer करेंगे, cooker के अंदर milk चला जाएगा, अब यह थोड़ा-थोड़ा हिला रहे हैं, और नीचे से pump लगा हुआ है, यह देखिए, और इसी tank से, और cooker के अंदर आपका milk जा रहा है, यह देखिए, सारा milk चला जाएगा, यह सारा milk जा रहा है, यह सारा milk चला गया है, अब इसके बाद हम इसको, इस सारा milk चला गया है, अब इसके बाद इसका हमारा cooker में सारा milk आ गया है, और ट्रांसफर हो गया है, जी हाँ दोस्तो, इसके बाद हम करेंगे इसकी cooking, यह है हमारा boiler, इसमें steam बन के ready हो गया है, अब steam से इसको cooking किया जाएगा, steam cooker में जाएगी, यह देखिए भी normal temperature है, अब दीरे दीरे इसको cooking होगी, 5 से 10 मिनट में cooking कम्पलीट हो जाएगी, यह जो हमारा cooker है, यह 40 लिटर का cooker है, इसमें एक बार में 25 से 30 लिटर आप milk cooking कर सकते हो, अब milk cooking होगे, ready हो गया है, अब यह हमारा बाहर निकल गया है, एकदम 100 डिगरी तक cooking हो चुका है यह, अब यह जैसे सारा निकलेगा दूद, इसको हम coagulate कर देंगे, इसका जो chemical है वह हम आपको बता देंगे, जब आप हमसे machine लोगे, वह अच्छी quality का बनेगा आपका जो product, अब वो coagulate करने के बाद हमने, इसको press कर दिया है, automatic press है यह, single head में automatic press है, जियां दोस्तो, अब यह 5 मिनट इसको लगते हैं pressing होने में, 5 मिनट में पूरा पानी निकल जाता है, और प्रैस बनके radio जाता है, उसके बाद बनके radio हो गया है, उसके बाद हम इसको cutting कर सकते हैं, जैसे 200 ग्राम का यह cutter है, 200 ग्राम में आप cutting कर सकते हो, जी हाँ दोस्तो, एक बाद से आप सचित रहना, कि यह गाए भैंस का जो दूद का पनीर है, वो नहीं है, यह बेश सोया बीन से बनता है, और इस धूके में आप इस machine को कभी ना लें, मेरा मानना है, आपको अगर business करना है, तो प्लीज टोफू का business कीजिए, सोया पनीर का business कीजिए, सोया पनीर बोल के बेश सकते हो market में, इसको normal पनीर बोल के नहीं बेश सकते हो, काफी लोग धोका खाके machine ले लेते हैं, कि लोगों को बोल दिया जाता है, अगर आपको बिजनिस करना है, हम भी machine बनाते हैं, हम किसी वो गलत guide नहीं करते, आपको tofu का काम करना है, सोया पनीर का काम करना है, तो आप कर सकते हो, हम से जूड़ सकते हो, ठीके दोस्तो, तो इस सचाई से aware रहें, और कभी धोके में न जाएं, तो प्लीज आपको ये machine चाहिए, हम से contact कर सकते हैं, और आपको हमारा नमर श्क्रीन पर दिया हुआ है, आप हम से contact कर सकते हैं, धन्यवाद दोस्तो, कोई भी गोरी हो, आप हम से contact कर सकते हैं, धन्यवाद दोस्तो, अगरे आपका ब्राण्ड हो गया, स्टार्टिंग में आप ऐसे ब्राण्ड बना के बेश सकते हैं, इसमें अकोश्टिमी का माती है, आपका प्रिंटिंग का खर्चा बच जाता है, एक डेड़ लाग बड़े का, स्टार्टिंग में आप इस टैप से पेकिंग कर सेखे, तो काफी अचा लग रहा है, देखिया, अपका बच्छा बच्छा बच्छा,